सो हे एवरीवन, आज चलें हम अपने zerodha account में अपने नॉमिनी को ऐड कर लें। तो बिल्कुल सिंपल से स्टेप रहेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की तरफ आपको यहाँ पर आपकी आईडी का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप उसमें क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर प्रोफाइल का ऑप्शन मिल जाएगा। इस प्रोफाइल के ऑप्शन में आपको क्या करना है, चले जाना है। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे नीचे मैनेज अकाउंट का ऑप्शन आ जाएगा। मैनेज अकाउंट के ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे, आपका जो मोबाइल फ़ोन है आपको क्रोम ब्राउज़र में आपके शिफ्ट कर देगा। यहाँ पर आप देखेंगे क्रोम ब्राउज़र में नीचे की तरफ आप यहाँ पर एरो देख रहे हैं जो, तो इस एरो के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और आपको ऊपर की तरफ कुछ विंडो ओपन होगी। यहाँ पर नॉमिनी का ऑप्शन आपको सिंपल से आ जाएगा। इस नॉमिनी के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। फिर आपको क्या करना है, नीचे की तरफ चले जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा add nominee का। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे इस add nominee के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर नॉमिनी से रिलेटेड कुछ डिटेल मांगेगा, जैसे कि नॉमिनी का फर्स्ट नेम, नॉमिनी का last name, email ID, mobile number, date of birth और यहाँ पर पिन कोड वगैरह। तो चलिए ये सब फिल कर लें, इसके बाद देखते हैं। तो नॉमिनी की सारी डिटेल डालने के बाद यहाँ पर आपको नॉमिनी का आपके साथ क्या रिलेशनशिप है ये ऑप्शन आपको आ जाएगा। तो आपका जो भी रिलेशनशिप है आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर परसेंटेज ऑफ शेयर, आप नॉमिनी को कितने परसेंट शेयर यहाँ पर डोनेट करना चाहते हैं, तो सिंपल से यहाँ पर सौ परसेंट में यहाँ पर फिल कर लेता हूँ। अगर आपको फिफ्टी फिफ्टी करना है, एक और नॉमिनी ऐड करना है तो आप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको नॉमिनी का आईडी प्रूफ लगेगा, जो यहाँ पर गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि आधार कार्ड यहाँ पर हमने चूज़ कर लिया। साथ ही जो आप डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर यहाँ पर सबमिट करेंगे उसकी आपको फ़ोटो भी यहाँ पर सबमिट करनी होगी। तो ट्रेडर्स आईडी प्रूफ की फ़ोटो सबमिट करने के बाद यहाँ पर अगर आपका कोई भी पीडीएफ में आपने सबमिट की हुई है और उसका पासवर्ड हो तो यहाँ पर पासवर्ड भी फिल कर लें। सो ट्रेडर्स ये सभी डिटेल डालने के बाद आप यहाँ पर ऊपर जाएंगे सबसे पहले, तो यहाँ पर देखेंगे नॉमिनी का आपको नेम आ जाएगा और परसेंटेज शेयर में हंड्रेड परसेंट आ जाएंगे। नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन में अब क्लिक करना है ये सारी जानकारी फिल करने के बाद। जैसे हमने कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक किया तो हमारे सामने नेक्स्ट विंडो ओपन होगी। जस्ट वेट करें और अलाउड करें, ठीक है। इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट विंडो ओपन हो गई। ध्यान रखिएगा डिजी लॉकर टाइप का है, तो ई साइन करना है आपको ही यहाँ पर कर लेना है, ठीक है ना। सो ट्रेडर्स हम आ गए यहाँ पर डीजीओ के पेज में और यहाँ पर हमें आधार कार्ड को अपने वेरीफाई करना है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर अपने आधार कार्ड की जो डिटेल है यहाँ पर सबमिट करना है, तो हम ये भी कर लेते हैं। सो जैसे ही हमने अपने आधार कार्ड को वेरीफाई किया तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर नीचे डिटेल आ गया, नॉमिनी हमारा सबमिट हो गया जो हमारी रिक्वेस्ट थी। इसके बाद आपको क्या करना है, दो से तीन दिन का वेट करना है और आपका नॉमिनी आपके यहाँ पर demat account में ऐड हो जाएगा। तो सिंपल सी प्रोसेस थी ट्रेडर्स। और अगर आप कोई और demat account यूज करना है, zerodha, अपस्टॉक्स, एंजल ब्रोकिंग, तो सबकी वीडियो आएंगी। तो चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और जो भी यहाँ पर शेयर मार्केट में है उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करें। तो thank you guys.